हेलो, नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel RPSC with Naveen Saini में स्वागत है। देखिए विद्यार्थियों, हम राजीव गांधी जो युवा मित्र है, राजीव गांधी युवा मित्र, उसको लेकर के आज अपना जो पार्ट है वो थ्री है, तीसरे नंबर का पार्ट है। इसमें मैं कुछ आपको जानकारी दूंगा। देखिए, एक तो मैं आप लोगों को बता दूं कि एक बीकानेर ज़िले का, बीकानेर ज़िले वालों का एक जारी हो चुका है आपका, बीकानेर ज़िले वालों का जो इंटरव्यू का आ गया है। अब मेरे एक दो स्टूडेंट है, उन्होंने अपना मैसेज है वो मेरे साथ शेयर किया है, तो मैंने वो चीज़ देखी है। एक बीकानेर वालों का आ गया और एक छब्बीस तारीख को पाली वालों का भी है, पाली ज़िले वालों का भी आ गया। अब जिन लोगों के मैसेज नहीं आया है वो ये काम करना, जैसे पाली वाले का किसी का मैसेज नहीं आया तो वो पाली वाला देखे कि अपने साथ वालों का कहाँ पर आया है और वहाँ पर पहुँच जाए, उसका वहाँ पर क्या हो जाएगा, इंटरव्यू हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इसके अलावा यदि आपको अभी तक टेक्सेट मैसेज प्राप्त नहीं हुआ है या फिर आपके पास कॉल आया है और उसमें बोला जा रहा है कोई एक एड्रेस वगैरह, तो आपको वहाँ पर पहुँचना है, या फिर आप अपनी जो जीमेल है उसको ज़रूर से ज़रूर चेक करें और बाकी लोग भी अपनी जीमेल को लगातार कंटिन्यूसली चेक करते रहें। हालांकि अब हम योजनाओं के बारे में डिस्कस करते हैं, पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूँ। योजनाओं के बारे में बात करते हैं। मैं तीन मेन मेन योजना बताऊंगा जो बारी बारी से पूछी जा रही है, उसके बारे में अपन चर्चा करेंगे। और साथ ही बाद में मैं ये बताऊंगा कि जिन विद्यार्थियों के बेरोजगारी भत्ता अभी आ रहा है वो लोग क्या करें, जब उनका राजीव गांधी युवा मित्र में चयन हो जाए तब उनको क्या करना चाहिए, इसके बारे में भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो चलिए देखिए, पहली योजना ये है कि राजस्थान सरकार ने महात्मा गांधी जो नरेगा योजना चल रही थी, अपने महात्मा गांधी नरेगा योजना, उसमें 100 दिन से बढ़ाकर 125 दिन जो किया था, उसके लिए इन्होंने विधेयक पारित कर दिया है। विधेयक पारित करने का मतलब क्या है कि अब मान लो कोई दूसरी सरकार यदि बनेगी, मान लो भाजपा बन जाए, तो भी उसको 125 दिन का रोजगार देना होगा। जो जनता है उसको कितना रोजगार देना होगा, 125 दिन का। और इसके अलावा जो इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना है, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, इसमें भी 100 दिन से बढ़ाकर 125 दिन क्या कर दिया है, आपका जो रोजगार का मामला है वो कर दिया है 125 दिन। और इसके लिए भी सरकार ने क्या कर दिया है, विधेयक पारित कर दिया है। अर्थात अब यदि कोई नई गवर्नमेंट आती है तो उसको इस चीज़ का क्या करना होगा, पालन करना होगा। तो ये दो चीज़ें आपको विशेष तौर पर क्या रखनी है, ध्यान में रखनी है। I hope आपको ये बात अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। अब नंबर तीन पर बताता हूँ।
एक आपने सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना या फिर उसको वृद्धावस्था पेंशन योजना, आप कुछ भी कह लो उसको, जो पेंशन आती थी वो मिनिमम गवर्नमेंट ने हज़ार रुपये तय कर दी। कितनी? मिनिमम हज़ार रुपये। और इसके अलावा जो मेन ध्यान में रखने योग्य बात है वो ये है कि इसमें प्रत्येक साल पंद्रह परसेंट का इजाफा होगा। मतलब हर साल ये जो पेंशन है वो पंद्रह परसेंट क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और इसको लेकर के भी गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है, विधेयक जारी कर दिया है। समझ में आई बात? मतलब अब कोई भी सरकार आ जाए तो भी उसको मिनिमम कितनी, आपके हज़ार रुपये तो देनी ही देनी होगी पेंशन, और साथ ही साथ प्रत्येक साल पंद्रह परसेंट का क्या करना पड़ेगा, इजाफा करना पड़ेगा, उसमें वृद्धि करनी पड़ेगी। चलिए ये बात आ गई आपको समझ में। अब मैं कुछ बात करता हूँ कि कई लोग बोल रहे हैं कि सर हमारे मतलब बेरोज़गारी भत्ता तो आ रहा है। देखो अब आप यदि हमसे बात करना चाहते हो तो एक तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे नंबर दे रखे हैं और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आप अपना नाम और डिस्ट्रिक्ट लिख के सेंड करना, और अपना कोई क्वेश्चन है तो वो आप इस नंबर पर सेंड कर देना, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, हम आपके कमेंट का अगले जो वीडियो में लाने का प्रयास करेंगे कि आपका जो कमेंट है उसको अगले वीडियो में डिस्कस किया जाए। देखिए जिसके बेरोज़गारी भत्ता चल रहा है, बेरोज़गारी भत्ता, तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं, यदि मान लो आपने बेरोज़गारी भत्ता इसमें चयन हो जाता है और आप लोग बेरोज़गारी भत्ता को यदि बंद कर देते हैं, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि बाय the way कभी भी आप इस योजना से जब फ्री होते हो तो आप वापस कभी भी बेरोज़गारी भत्ते में एंट्री नहीं कर सकते। अर्थात मान लो यदि किसी ने 10 दिन भी बेरोज़गारी भत्ते को उपयोग में ले लिया, 10 दिन भी बेरोज़गारी भत्ता का लाभ उठा लिया और उसके बाद उसको बंद कर दिया, तो वो भविष्य में कभी भी दोबारा ओपन नहीं होगा। आ गई बात समझ में? और मैं बता दूं, एक जन आधार कार्ड से, एक जन आधार कार्ड से, एक जन आधार कार्ड में जितने परिवार के सदस्यों के नाम हैं उनमें दो से ज़्यादा लोगों को कभी भी क्या नहीं मिलता है, बेरोजगारी भत्ता नहीं मिलता है। मैक्सिमम दो लोगों को ही बेरोजगारी भत्ता मिलता है। अब मान लो कोई प्राणी ऐसा था कि दोनों के बेरोजगारी भत्ता चल रहा था, या फिर इसके बेरोजगारी भत्ता चल रहा है, ये तीन भाई बहन हैं और इसके भी चल रहा है। अब मान लो इसने बंद कर दिया, दस दिन फ़ायदा उठा के बंद कर दिया और इसका युवा मित्र योजना में चयन हो गया, तो अब यदि ये इसकी सिस्टर है या भाई है, ये सोचे कि मैं फ़ायदा उठा लूँ, भैया ने तो दस दिन ही यूज किया, तो नहीं, अब ये तीसरा भी फ़ायदा नहीं उठा पाएगा। अर्थात मान लो इसने एक महीने यूज किया, बेरोजगारी भत्ता चौबीस महीने मिलता है, दो साल, ठीक है, अब इसने तेईस महीने बाकी पड़े हैं, तो ये नहीं कि इन बाकी तेईस महीनों में ये एंट्री कर जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जन आधार में से एक ने एक दिन भी बेरोजगारी भत्ता ले लिया, मतलब उस वो एक कोटा पूरा ख़त्म, अब बाकी सिर्फ एक ही फ़ायदा उठा सकता है, ठीक है ना। तो आपको बात समझ में आ गई होगी, जन आधार से केवल और केवल दो लोगों को ही एक परिवार में क्या मिलता है, बेरोजगारी भत्ता मिलता है। और यदि आपने लाइफ में एक बार भी यदि बेरोजगारी भत्ते को कहीं पर काम ले लिया तो उसके बाद वो भविष्य में आ, कभी भी वापस उसको दोबारा काम नहीं ले सकते, अर्थात आधा अधूरा बीच में छोड़ा हुआ वापस कंटिन्यू नहीं होता है। आप बात समझ गए होंगे। और फिर भी यदि नहीं समझ में आई तो ये दे ही रखें, आपको इन पर क्या कर देना है, व्हाट्सअप मैसेज कर देना है।
ठीक है विद्यार्थियों, तो ये कुछ जानकारी थी और इन तीन योजनाओं के बारे में अपन ने चर्चा की। अब आगे भी इसी प्रकार की अपन चर्चा करते रहेंगे। ठीक है, इस प्रकार के इंपॉर्टेंट एंड न्यूज़फुल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय।